हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से मेरे इस channel learn English with Divya Sharma पर स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे George Bernard Shaw के द्वारा लिखा गया उनका एक बहुत ही famous play Arms and the Man. Arms and the Man यह एक रोमांटिक कॉमेडी है और इस प्ले के बाद ही George Bernard Shaw को कॉमर्शियल सक्सेस भी मिली। George Bernard Shaw ने इस प्ले से पहले भी बहुत सारे प्लेज लिखे, लेकिन उनको कभी भी सक्सेस नहीं मिली। Arms and the man यही एक ऐसा प्ले था जिसको लिखने के बाद George Bernard Shaw को जो है सक्सेस मिली। तो चलिए शुरू करते हैं अब इस प्ले के बारे में पढ़ना। Arms and the Man. Arms and the Man यह एक थ्री एक्ट प्ले है। प्ले शुरू करने से पहले हम इस प्ले के जो कैरेक्टर्स हैं उनके बारे में जान लेते हैं। रेना पेटकॉफ यह इस प्ले की हीरोइन है और एक रोमांटिक मिजाज की लड़की भी है। सर्जस सरनोफ जो कि रेना पेटकॉफ का मंगेतर हैं और बल्गेरियन सेना में अफसर भी हैं। कैथरीन पेटकॉफ जो कि रेना पेटकॉफ की मदर हैं। चौथा कैरेक्टर है मेजर पॉल पेटकॉफ जो कि रेना पेटकॉफ के फादर है और कैथरीन पेटकॉफ के हस्बैंड। लूका यह पेटकॉफ फैमिली की एक मेड है। निकोला यह भी पेटकॉफ फैमिली का ही एक सर्वेंट है। एक और कैरेक्टर है कैप्टन ब्लंटची, यह एक सर्बियन सैनिक है। तो ये सारे इस प्ले के मेन कैरेक्टर्स हो गए। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस प्ले के बारे में पढ़ना। Arms and the Man. Play की शुरुआत होती है रेना पेटना पेटकॉफ नाम की एक लड़की से, जो कि इस प्ले की हीरोइन भी है और एक रोमांटिक मिजाज की लड़की है। रेना पेटकॉफ जो है वह रातों में देर तक अपनी खिड़की से सितारों को और बर्फ़ से ढकी हुई चट्टानों को देखती रहती है। तभी रेना की माँ कैथरीन उसके पास आती है और आकर के बोलती है कि मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है कि तुम इतनी देर रात तक मत जगा करो, टाइम पर सो जाया करो, तुम इतनी देर रात तक जग करके यहाँ पर क्या करती हो। तो रेना बताती है कि देखो माँ, तुम भी बाहर देखो, यह जो सितारे हैं वह कितने सुंदर लग रहे हैं और बर्फ़ से ढकी हुई पहाड़ियाँ भी कितनी अच्छी लग रही है। तो कैथरीन कहती है कि अच्छी बात है, लेकिन वैसे मैं तुम्हें एक खुशखबरी सुनाने आई थी। हमारी जो सेना है उसने जीत हासिल कर ली है। यहाँ पर जिस वॉर की बात हो रही है, जिस वॉर को सेना ने जीत लिया है, वो वॉर था 1880 से 1885 के बीच चलने वाला सर्बो बुल्गारियन वॉर। ये लोग इस युद्ध के बारे में इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि रेना पेटकॉफ का जो मंगेतर है सर्जियस सरनोफ और कैथरीन पेटकॉफ का जो हस्बैंड है मेजर पेटकॉफ, ये दोनों इस युद्ध में लड़ने के लिए गए हुए हैं। तो कैथरीन अपनी बेटी से कहती है रेना से कि तुम्हें बहुत खुशी होगी कि हमारी आर्मी ने जो है यह जंग जीत ली है और हमारी आर्मी का जो हीरो है वह कौन है, वह तुम्हारा मंगेतर सर्जस सरनोफ है। तो रेना जैसे ही ये बात सुनती है कि उसका हस्बैंड जो है, उसका मंगेतर जो है वह उस सेना का हीरो है, तो वह बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। दोनों ही माँ बेटी अच्छे से बातें कर रही होती है। उसी समय उनकी जो मेड है लुका, वो वहाँ पर आती है और आकर के कहती है कि रेना तुम अपने जो कमरा है उसके खिड़की दरवाजे अच्छे से बंद कर लो, क्योंकि बल्गेरियन सेनापति जो हैं वहाँ सर्बियन सेनापतियों को यहाँ से भगा रहे हैं, इस वजह से गलियों में अभी गोलीबारी हो सकती है। तो रेना कहती है कि ठीक है, मैं बंद कर लूँगी। और उसी समय कैथरीन और लुका जो है वह उसके रूम से चली जाती है। रेना जब अपने मंगेतर की तारीफ़ सुनती है तो वह उसकी फ़ोटो लेती है और उसको देख करके उसकी तारीफ़ करने लग जाती है, यानी वह सर्जियस की फ़ोटो लेती है और उसको देख करके उसकी प्रशंसा करने लग जाती है। और जैसे ही गोलीबारी की आवाज़ आती है बाहर गली से तो वह अपनी लाइट ऑफ करती है और सो जाती है। सोने की कुछ देर बाद ही उससे ऐसा महसूस होता है कि उसकी खिड़की को खोल करके कोई जो है अंदर की तरफ आ रहा है। तो जैसे ही रेना देखती है तो वह देखती है कि उसके सामने एक गंदे से कपड़ों में कोई सैनिक खड़ा है। उसके कपड़ों को देख करके तो ऐसा लग रहा था जैसे कि वह एक सर्बिया का सैनिक है। तो जैसे ही रेना उस सैनिक को देखती है तो वह सैनिक जो है वह रेना को एक बंदूक दिखाता है और कहता है कि वह चिल्लाए नहीं, अगर वह चिल्लाएगी तो वह उसे मार देगा और वह नहीं चिल्लाएगी तो वह उसे कुछ भी नहीं करेगा। तो रेना क्या होती है कि वह सैनिक को कहती है कि तुम मुझे डरा रहे हो, मैं क्या तुमसे डरती हूँ, मैं तुमसे बिल्कुल भी नहीं डरती हूँ। उसी समय लूका जो है वह बाहर से रेना का गेट खटखटाती है और कहती है कि रेना तुम अपना दरवाज़ा खोलो, बाहर कुछ सैनिक आए हैं, वो कह रहे हैं कि उन्हें तुम्हारे कमरे की तलाशी लेनी है। तो रेना बोलती है कि मेरे कमरे की तलाशी क्यों? तो वो बोलती है कि किसी ने एक सिपाही को तुम्हारे रूम में आते हुए देखा है खिड़की से। तो रेना कहती है कि नहीं, मेरे रूम में तो कोई नहीं आया है। फिर भी लुका कहती है कि एक बार इन लोगों को तुम्हारे रूम की तलाशी लेने दो। उसी समय रेना क्या करती है कि उस सिपाही को कहती है कि तुम डरो मत। वह जो सिपाही होता है वह डर जाता है। तो रेना उसे कहती है कि तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करो, डरो मत, मैं तुम्हें नहीं गिरफ्तार करवाऊंगी। तो वह उस सिपाही को पहले छुपा देती है और उसके बाद वह अपना गेट खोलती है। सारे जो बल्गेरियन सैनिक है वह आते हैं, उसके कमरे की तलाशी लेते हैं, लेकिन वह उस सैनिक को नहीं पकड़ पाते हैं। जब वह लोग सब चले जाते हैं तो लूका जो है उसको रेना के ऊपर डाउट हो जाता है, क्योंकि लूका ने देखा है कि रेना के रूम में एक बंदूक रखी हुई है। तो उसको देख करके लगता है लूका को कि रेना कोई ना कोई बात तो ऐसी है जो हम सब लोगों से छुपा रही है। जब ये सब लोग चले जाते हैं तो रेना जो है वह अपना दरवाज़ा वापस बंद कर लेती है और वह उस सिपाही को बाहर निकालती है। और रेना और उस सिपाही के बीच में बहुत सारी बातें होती है। तो वह सिपाही बताता है कि युद्ध में जब लोग लड़ने आते हैं तो दस में से सात आठ सैनिक तो ऐसे होते हैं जिनको यही नहीं पता होता है कि वहाँ क्यों लड़ रहे हैं। और मैं खुद भी वहाँ पर लड़ने जाता हूँ तो मैं गोली और बारूद की जगह अपनी जेब में चॉकलेट्स भर करके लेके जाता हूँ। तो ऐसे बातें करते करते अब वो सिपाही जो है उसको भूख लगती है, वो रेना को कहता है कि तुम मुझे कुछ खाने को ला करके दे दो। तो रेना जो है वह को केक्स, चॉकलेट केक्स और चॉकलेट्स ला करके उसे खाने के लिए देती है। लेकिन रे, रेना को यह बात सोच करके बहुत अजीब सा लगता है कि कोई सैनिक भी इस तरह से डर सकता है। उसको उस सैनिक से बात करके ऐसा लगता है कि यह सैनिक जो है ज़्यादा ब्रेव नहीं है, यह बहादुर नहीं है। लेकिन रेना को उससे कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत लगाव भी होने लग जाता है। और रेना जो है अब उस सैनिक को कहती है कि तुम टेंशन मत लो, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगी, तुम इस इलाके की सबसे रिच फैमिली में आकर के रुके हो। और जब वो लोग बातें कर रहे होते तो उसी समय रेना जो है वह अपनी बल्गेरियन सेना के बारे में बता रही होती है कि हमारी सेना के सेनापति जो है वह इतने ब्रेव है। उसी समय वह जो ब्लंटली है, जो सेनापति है, वह उसे सच्चाई से अवगत कराता है और कहता है कि बल्गेरियंस जो है वह युद्ध लड़ने में बिल्कुल ही अनाड़ी है। और उन्होंने जो इस युद्ध में जीत हासिल की है उसका सिर्फ एक कारण यह था कि उन्होंने जो है सर्बियंस को गलत सामग्री दे दी, यानी युद्ध लड़ने के जो युद्ध सामग्री थी वह गलत सामग्री पहुंचा दी, इसी वजह से बल्गेरियन जो है वह युद्ध जीत गए। वह आगे बताता है कि जो बल्गेरियंस हैं उन्होंने जो अश्वारोही और मशीन गनों से जो आक्रमण किया है वह तो ऐसा था जैसे कि आत्महत्या करना। और फिर वहाँ रेना पेटकोफ का जो मंगेतर था सर्जस सरनोफ, तो वह उसकी भी बुराई करने लग जाता है। वह उसके बारे में कहता है कि सर्जस जो है वह तो बहुत ही मूर्ख आदमी है। ये बात जैसे ही रेना सुनती है तो वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाती है और उस सैनिक को कहती है कि तुम अभी के अभी मेरे रूम से निकल जाओ। तो सिपाही कहता है कि अभी तो वह इस रूम को छोड़ करके बाहर नहीं जा सकता क्योंकि उसके लिए बाहर बहुत ही ज़्यादा खतरा है। तो रेना जो है उसके मन में वापस उसके लिए दया आ जाती है और उसे वहाँ चॉकलेट फौजी की उपाधि दे देती है। यानी रेना जो है उस सोल्जर्स को कहती है चॉकलेट सोल्जर, वो एक निक नेम दे देती है। और वह अब क्या करती है कि ये सारी बातें हो जाती है तो वह कहती है कि तुम यहाँ पर बैठो, मैं तो, मेरी मदर को बुला करके लाती हूँ, वो तुम्हारी मदद करेगी। और जब रेना उसकी मदर कैथरीन को बुला करके लाती है तो उसी समय क्या होता है कि वह जो सोल्जर होता है, सिपाही होता है, वह बहुत ज़्यादा थका हुआ होता है ब्लंटली, तो वह उसी के बेड पर सो जाता है। जैसे ही रेना और उसकी मदर आती है तो वह देखती है कि वह जो सिपाही है वह तो रेना के बेड पर ही सो गया है। तो जैसे तैसे कर करके रेना और उसकी मदर जो है उस सिपाही की ड्रेस चेंज करती है और उसका जो गेटअप है वह पूरा चेंज कर देती है। वह उस सिपाही को रेना पेटकोफ के जो फादर है मेजर पेटकोफ, उनका कोट पहना करके सुला देती है ताकि जब वो बाहर निकले तो कोई भी लोग उसे देख करके पहचान नहीं सके। तो एक्ट फर्स्ट जो है वह यहीं पर ख़त्म हो जाता है। अब एक्ट सेकंड, अब यह जो सेकंड एक्ट जो है वह कुछ महीनों बाद शुरू होता है। अब जो वॉर था वह भी ख़त्म हो चुका है, मेजर पॉल पेटकोफ भी घर आ चुके हैं और रेना का जो मंगेतर है सर्जस सरनोफ वह भी अब लौट करके घर आ चुका है। अब क्या होता है कि रेना पेटकोफ और सर्जस सरनोफ जो है वह काफ़ी टाइम बाद मिलते हैं तो वो दोनों एक दूसरे से बहुत ज़्यादा प्यार से बातें करते हैं। लेकिन सर्जस जो होता है वह सिर्फ रेना से दिखावटी प्यार करता है, वह रियलिटी में तो जो है, लौका जो है, यानी लुका जो है, इस घर की मेड, उससे प्यार करता है। वह सिर्फ़ दिखावे के लिए रेना के साथ प्यार करता है। ये लोग क्या होते हैं कि गार्डन में बैठे होते हैं और बातें कर रहे होते हैं तो इसके जो मदर और फादर है वहाँ सर्जस को और रेना को छोड़ करके अंदर चले जाते हैं ताकि ये लोग कुछ देर अकेले में बैठ करके बातें कर सकें। तो जैसे ही रेना जो है वह अंदर जाती है तो सर्जस जो है वह लुका का हाथ पकड़ लेता है और उसे हग करने लग जाता है। तो लुका उसे बोलती है कि तुम कितने बड़े चीटर हो, जब रेना नहीं होती है उसी समय तुम मुझे हग करते हो और प्यार करते हो, और जैसे ही रेना आ जाती है तो तुम मेरे से प्यार नहीं करते हो, और तुम्हारे साथ भी सेम ऐसा ही हो रहा है। तुम्हारी उपस्थिति में ही रेना जो है वह तुमसे प्यार करती है और तुम्हारी अनुपस्थिति में वह किसी और के साथ प्यार करती हैं। तो ये बात जैसे ही सर्जस सुनता है तो वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और उसके मन में शक आ जाता है कि रेना जो है मेरे अलावा किसी और के साथ कैसे रिलेशनशिप में है और वह मेरे अलावा किसके साथ और प्यार करती है। और रेना जो है उसको भी अपने मंगेतर पर डाउट है कि उसका और लुका का कोई ना कोई तो चक्कर ज़रूर है, लेकिन वो इस बात के लिए श्योर नहीं है क्योंकि उसके पास कोई सबूत नहीं है। अब क्या होता है कि रेना के घर पर कोई एक व्यक्ति आता है, उस व्यक्ति का नाम है कैप्टन ब्लंचली, जो कि रेना के फादर का कोट लौटाने के लिए रेना के घर पर आता है। यह कैप्टन ब्लंचली वही व्यक्ति है जो कि रेना के रूम में आता है और रेना उसको शरण देती है। तो जैसे ही वह आता है तो रेना की मदर कैथरीन और रेना उस कैप्टन को पहचान जाते हैं और तभी वहाँ पर रेना के जो फादर है मेजर पॉल पेटकॉफ, वो वहाँ पर आते हैं और कहते हैं अरे कैप्टन साहब आप आइए आइए। तो जो मेजर साहब है वह रेना और कैथरीन को बताते हैं कि ये कैप्टन साहब है, मैं इनको जानता हूँ वगैरह वगैरह सारी बातें बताने लग जाते हैं और वो उनको अंदर बुला करके बैठ जाते हैं। और रेना जैसे ही ब्लंचली आता है तो उसको देख करके बहुत ज़्यादा खुश होती है और यहीं पर हमारा एक्ट सेकंड ख़त्म होता है। एक्ट शुरू होता है थर्ड। तब क्या होता है कि रेना पेटकॉफ और कैप्टन ब्लंचली जो है वह लाइब्रेरी में बैठ कर के बातें कर रहे होते हैं। रेना जो है वह कैप्टन ब्लंचली को पहले से ही थोड़ा थोड़ा पसंद करने लगी थी और जब जैसे ही वह उसके घर आता है तो जब उसे बात करने का मौका मिलता है तो उसके साथ बातें करने लग जाती है लाइब्रेरी में बैठ करके। तो उसी समय उसका जो मंगेतर है सर्जस सरनोफ वो वहाँ पर आता है और वह कहता है कि मुझे लुका ने सब बता दिया है कि कैसे तुमने कैप्टन ब्लंचली की पहले मदद की थी और तुमने उसे अपने रूम में भी रोका था और तुम्हारा इस ब्लंचली के साथ चक्कर चल रहा है। तो जैसे ही ये बात रेना सुनती है तो वहाँ भी भड़क जाती है सर्जस के ऊपर और वह कहती है कि मुझे भी पता है कि तुम्हारा और लुका का अफेयर चल रहा है और तुम शादी तो मेरे से कर रहे हो और हाथ लुका का पकड़ रहे हो और हक भी उसे कर रहे हो। तो क्या है कि रेना और सर्जस जो है वह एक दूसरे के साथ खुश नहीं है। तो इस लाइब्रेरी में जब वो बातें करते हैं, उनके बीच लड़ाई होती है, तो ये बात क्लियर हो जाती है कि वो एक दूसरे से शादी नहीं करना चाहते और ना ही एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं। सर्जस कहता है कि वह जो है अब लौका से शादी करना चाहता है जो कि पेटकोफ फैमिली की सर्वेंट है, और रेना जो है वह भी अब कैप्टन ब्लंचली से शादी करना चाहती हैं। तो जैसे ही रेना और सर्जस ये बात जाकर के अपने मदर और फादर को बताते हैं तो वह भी इस बात के लिए राजी हो जाते हैं खुश हो जाते हैं कि रेना जो है, अगर वह सर्जस से शादी नहीं करना चाहती, उसके साथ खुश नहीं है तो ठीक है कि वह कैप्टन ब्लंटली से उसकी शादी करवा देंगे। और सर्जस जो है, अगर वह लुका से शादी करना चाहता है तो ठीक है, वह उसके साथ शादी करवा देंगे। लेकिन इस बीच में नुकसान होता है, वह होता है सिर्फ निकोला का, क्योंकि निकोला जो है वह लुका से प्यार करता है और लुका जो है पहले निकोला के साथ प्यार का नाटक करती है और उसके साथ शादी करने का भी वादा करती है, लेकिन वह साथ ही साथ सर्जस को भी अपने जाल में फंसाए रखती है। एट लास्ट में वह सर्जस से शादी कर लेती है और निकोला को वह ऐसे ही छोड़ देती है। तो एट लास्ट इस प्ले में सर्जस जो है वह लुका के साथ शादी कर लेता है और खुश रहता है, और रेना जो है उसकी शादी ब्लंटली के साथ हो जाती है और यहाँ पर दो नए कपल बन जाते हैं, रेना और ब्लंटली और सर्जस सरनॉफ और लुका। तो इसी के साथ हमारे प्ले की यहीं पर एंडिंग होती है। आई होप आप सभी को ये प्ले समझ आया होगा।